रंबकम यजाम हैं सुगन्धेम कुष्क वर्धनाम। सहहरण पुर्वे मंत्रोचारन के साथ मुस्लिम व्यक्ती ने शिवलिंग पर जलाभिशे किया। जलाभिशे करते मुस्लिम युवक का वीडियो बहुत टेजी से वायरल हो रहा है। जलाभीशे करने वाला युवक मुस्लिम राश्री मंच का जिला सयोचक बताया जा रहा है जलाभीशे करने वाले मुस्लिम व्यक्ति का कहना है कि उसकी भोले नात में अगाद आस्था है और भगवान भोले नात उनके आराध्य देव है और भविश्य में अगर भोले नात की क्रपा रही तो वो बनारस जाकर भी भगवान शिव का जलविशे करेंगे अपने पूरवजों की परंपरा और भारतिय संस्कृति को आगे बढाते हुए उन्होंने ये जलविशे किया है और उन्हें उलेमाओं के फत्वे की कोई परवा नहीं है हमने देखे जलाविशे किया है शिवलिंग पर हम सब पर भुरे नात की करपा बनी रहे और मैं सभी धर्मों का सम्मान करता हूँ और अपने धर्म का और सभी धर्म के सम्मान करने वाला व्यक्ति हूँ और हम चाहते हैं कि देश में भाईचारा और शान्ती बनी रहे हमारे पूरवज भी जो है वो जलाविशे किया करते थे अपनी पुर्वजों की परंपरा को आगे बढ़ाते हुए हमने जलाविशे किया है और जल्द ही हमें भोरिनात वारंसी का अंदर बुलाएंगे हम वारंसी के अंदर भी जाकर के ज्यान वापी में शिवलिंग पर जलाविशे किया है हर हर महादेव हर हर महादेव हर घर महादेव हमें जरूर वारन सी गुलाएंगे। जानकारी के अनुसार दियोभन्द के शिव मंदर में भोले नात का जला भीशे कर रहे इस शक्स का नाम राव मुशरणर अली है जो कि मुस्लिम राश्रिय मंच कास जिला से योजग भी है हाला कि मुश्रफ अली अकसर चर्चा में बने रहते हैं एक तरफ जहां हिंदू संगचन इसकी तारीफ कर रहे हैं तो वहीं इसलाम से जुड़े लोग इसे इसलाम के खिलाफ कहते नजर आ रहे हैं पंजाब के सिरी टीवी के लिए सहारन पुरते राम कुमार पुंडिर की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद